हमाशकार फ्रेंड्स जेनवे निजे सगेड़ी में आपका स्वागत है व्यम्सी प्रोग्रामी की वीडियो के अंदर आज हमारी वीडियो है वो टूल हाइट के उपर है टूल हाइट कंपन्थेशन टूल हाइट गेट से हम टूल की हाइट कैसे निकाले है क्या होता है जी 43 क मतलब क्या होता है वह हम आज आपको इसके दर बताएंगे तो इस टेप आप इस वीडियो को देखें आपको समझ में आईगी आप वीडियो को लाइक करें शेयर करें और कमेंट करें जो आपको वीडियो के बारे में पता चलेगा कैसे क्या है सारा कुछ तो इस वीडियो क तो हम सबसे हुरे बात करते हैं क्या क्या करेंगे हैं तो सबसे पर ले सकिन दर आपको एक मेर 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 में आपको क्या करना है टॉच भारिची देस्पिंड़ ओन गेज यह मिने गेज बना justify वर रखा है और इस पिंडल आपको बना रखाए को ना दिए दीर into जोग मोड में चलाके और जैसे ही आप इसको गेज पर टच कराएंगे तो एक लाइड जलेगी तो दूसरे पॉइंट में देखो क्या लिख रखा है मैंने वेन बिलिंक दा लाइट प्रेस पी ओ एस बटन पोजीशन का बटन दवाएं आप जब लाइड जल दे हैं हमारी तो पोजीशन का बटन दवा दें आप इसके बाद करना आपको सलेक्ट रिलेटिव बाई सोफ्ट की सोफ्ट क करेंगे रिलेटिव का बटन प्रेस करेंगे रिलेटिव का बटन प्रेस करेंगे रिलेटिव का बटन प्रेस करने के बाद आपको टाइप करना है जैसा ही आप प्रेस करेंगे सोफ्ट की से तो इसके बाद आपको क्या है कि यहां पर न्यू टूल जो पोजीशन आपको श सकते हो यहाँ पर पाच नमबर पाच नमबर की स्टेपना आपको करना टू सलेक्ट न्यू टूल अगर आपको पाच नमबर का टूल लेना है तो पाच नमबर का टूल ले लो दो ले लो तीन तो तीन छे तो छे दस तो दस मैंने दो नमबर का टूल लिया है तो मैं सेम उसी जैसे मैंने spindle को जो गेज पर टच कराया था उसी प्रकार से मैं अब टूल, दो नमबर के टूल को टच कराऊँगा गेज से, टच कराने पर वोई से लाइट जलेगी, लाइट जलने के बाद क्या होता है देगो, जैसे लाइट हमारी जल जाएगी, इसके बाद क्या है कि आफसेट का बटन दबाएंगे, तो आपके सामने स्क्रीन कुलेगी स्टैप से, तो इस स्क्रीन के बारे में आपको बताता हूं क्या क्या है, क्योंकि सब मशीनों में अलग अलग तरे की स्कीन आती है, आपको गबराने की को जरूत नहीं है, यहां पे एक दूतीन, एक से आफसेट नमबर तक जो मैंने लिए रखा है, यह होता है, आफसेट नमबर, टूल का आफसेट नमबर होता है, यह आप टूल नमबर भी आप इसको बोल सकते हो, केपिटल होता है, टूल हाइट आफसेट, टूल की हाइट का आफसेट होता ही है, टूल की हाइट कितनी है, हाइट वियर का मतलब क्या होता है, इसका मतलब मानोग, अगर आपको खाच को चेंजमेट करना हो, लिवे, लंबल में, तो आप हम ये कर सकते हो तूल के डाय का डायके 20 का है ये। तो 20 भर दो, तीस तो 30 भर दो , तो आप इसके Reddy बर सकते हो वो डबलू दे रखा तो यह टूल वियर होता है यह टूल का डाय में वियर कम जदा अगर आपको करना तो आप D के अंदर विल्यू बर सकते हो तो हमारा जो टूल का नंबर था वो था हमारा दो नंबर तो हम क्या करेंगे इसके बाद हम टूल को औफसेट टाइप करेंगे Z0 इसके बाद आप input का button दबा दो input compensation का जैसे आप input compensation का soft key से which button तो इस वीडियो के तो आपको एक चीज का याद रखना है कि इसको आपको जो काम गर आप करोगे तो गेज के अधिक के साथ आपको प्रेस करके जिरू करके करना पढ़ेगा तो यह जो वेल्यो घूँ एट इस दे वेल्यो फरम रेफरेंस पॉंट झाल झाल